मैं आपको गारंटी दे दूंगा, आप अमेरिका में आपके नाम कर दूंगा, मैं गारंटी कार्ड लिख के दे दूंगा। बिल्कुल आप पार्टी की कोई गारंटी नहीं है, उनके उसकी कोई गारंटी नहीं।
दिल्ली विधानसभा चुनाव में इस बार Seelampur की सीट काफ़ी दिलचस्प हो गई है। कांग्रेस ने यहां chaudhary mateen ahmed को मैदान में उतारा है और उनके सामने आम आदमी पार्टी के abdul rehman हैं, बीजेपी से कौशल मिश्रा। लेकिन मह-, mateen ahmed जी की अपनी राजनीति है, उन्नीस सौ तिरानवे से वो चुनावी राजनीति में है और Seelampur में उनसे बात करने के लिए हम मौजूद हैं और बात करेंगे कि दिल्ली चुनाव में कांग्रेस की क्या रणनीति है और किन मुद्दों पर वो जनता के बीच जा रहे हैं। सर, बधाई आपको टिकट की।
धन्यवाद।
कैसा चल रहा है चुनाव कैंपेन?
दिल्ली में लोग रोजगार से, कारोबार से, सीलिंग से, गंदे पानी की शिकायतों से परेशान हैं। महंगाई बढ़ती जा रही है और रोजगार के अवसर ख़त्म होते जा रहे हैं। उससे लोगों की जो नज़र है अब कांग्रेस की तरफ।
अगर देखा जाए पिछला चुनाव रिजल्ट तो कांग्रेस का कोई विधायक नहीं था। एक तरीके से जो आपने जो राजनीति शुरू की उन्नीस सौ तिरानवे के बाद आपने एक दौर देखा, शीला जी का दौर देखा, पिछली बार जीरो रही विधायकों की संख्या। इस बार आपको लगता है कि कांग्रेस को एक नए सिरे से शुरुआत करनी है?
हाँ ना, बिल्कुल, हमारे कांग्रेस पार्टी के लोगों ने मेहनत की है और Subhash Chopra जी जब से आए हैं तब से और ज़्यादा उन्होंने एक्टिवेट किया है कांग्रेस को और उसके रिजल्ट दिल्ली में आपको चौंकाने वाले मिलेंगे। जिस तरह हरियाणा में कोई उम्मीद नहीं कर रहे थे, उसके बावजूद हमारी 31 सीटें आईं, उसी तरह दिल्ली में भी आप देखना हम सरकार बनाएंगे।
आम आदमी पार्टी तो ये कह रहे हैं कि हम वापसी करने जा रहे हैं सड़सठ पार।
आम आदमी के कहने से क्या होता है, तो हर आदमी कहता है, लेकिन आम आदमी ने कुछ किया नहीं है। 5 साल तक वो खाली बैठे रहे, जब चुनाव शुरू हो गया तब उनको काम नजर आए। सारे इलाके में गलियां खुदी पड़ी हैं, पानी भर रहे हैं, गंदा पानी की शिकायत है, पानी आता नहीं आता है तो गंदा पानी आता है। क्या दिया उन्होंने? स्कूलों में कहीं रेनोवेशन करवा दिया, उससे थोड़ा ही कुछ होता है। आपने कहा हमने रूम बनवा दिए, हम कहते हैं स्टूडेंट कितने बढ़े, रिजल्ट में क्या इम्प्रूवमेंट हुआ, टीचर आपने कितने बढ़ाए, उसका कोई जवाब नहीं है उनके पास। कमरे बनवाना तो फंड है आपके पास, आप बनवा दीजिए।
लेकिन पढ़ाई के लिए कमरों का होना तो ज़रूरी है ना।
नहीं, पढ़ाई तो स्टूडेंट तो बढ़े हो ना, स्टूडेंट तो ड्रॉप हो गए, कई 1 लाख से ज़्यादा लोगों ने सरकारी स्कूलों को छोड़ दिया और आपने कह रहे हो 20,000 कमरे बना दिए हमने। कहाँ बना दिए 20,000 कमरे? फिर स्टूडेंट कितने बढ़े ये तो बताना चाहिए ना उनको। रूम ठीक है बनने चाहिए, लेकिन स्टूडेंट भी तो बढ़ने चाहिए ना।
आम आदमी पार्टी के राघव चड्ढा से हमने बात की अभी, तो उन्होंने कहा कि कांग्रेस को वोट देना जो है अपना वोट खराब करना है। आपको क्यों लगता है कि कांग्रेस को वोट दिया जाना चाहिए?
नहीं, कांग्रेस में दिल्ली में काम किया है। दिल्ली में जो हॉस्पिटल बने कांग्रेस ने बनाए, उन्होंने एक हॉस्पिटल बनाया हो तो बताओ। दिल्ली में कॉलेज बने तो कांग्रेस ने बनाए, दिल्ली में यूनिवर्सिटी बनी तो कांग्रेस ने बनाई, दिल्ली में फ्लाईओवर बने तो कांग्रेस ने बनाए, दिल्ली में जो पर्यावरण का था उसमें सीएनजी बस हम लेकर आए, सीएनजी ऑटो और दूसरी दिल्ली के पॉल्यूशन को हमने ठीक किया, लाडली योजना हमने चलाई, पेंशन हमने चलाई, दो हज़ार ढाई हज़ार रुपये हमने जो विडोज़ हैं, हैंडीकैप्ड हैं, सिक्सटी ईयर से अबाव हैं, उनको हमने पेंशन दी, दिल्ली के लोगों को सुविधाएं दी हमने। उन्होंने क्या दिया? कुछ एक रुपया पेंशन बढ़ाई हो तो बताओ। कोई लाडली योजना उन्होंने बल्कि ख़त्म कर दी। आप कह रहे हो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, लेकिन यार लाडली योजना आपने ख़त्म कर दिया, आपने क्या दिया? कोई कॉलेज दिया हो तो बताओ, स्कूल दिया हो तो बताओ। सिवाय 200 यूनिट बिजली से थोड़ा ही बात हो गई, वो भी अभी मार्च अप्रैल में ख़त्म हो जाएगी।
पिछली बार यहाँ से आम आदमी पार्टी का विधायक था और जो है बीजेपी ने लोकसभा चुनाव जीता। कांग्रेस के लिए सीलमपुर में आप क्या देखते हैं?
आपने लोकसभा चुनाव में देखा नहीं, आपने यहाँ से पैंसठ हज़ार वोट मिला कांग्रेस को और दस हज़ार वोट मिला आम आदमी पार्टी को। आम आदमी पार्टी की जमानत जब्त हो गई यहाँ, और भारतीय जनता पार्टी से भी उनतीस हज़ार वोटों से हम जीते हैं। तो भविष्य कहाँ चला गया? कांग्रेस का भविष्य तो है।
एक बात ये भी आ रही है कि जो दिल्ली में जो Subhash Chopra जी आए हैं उसके बाद से जो है कांग्रेस जिस तरीके से काम कर रही है, और आपने पुरानी कांग्रेस भी देखी शीला जी के समय भी, कितना बदलाव है और क्या लीडरशिप है Subhash Chopra जी की?
Subhash Chopra ji senior leader हैं हमारे, उन्होंने बहुत मेहनत की है, बहुत उन्होंने एजुकेशन किए हैं, लोगों को जोड़ा है, और जो टिकट का बंटवारा हुआ है वो भी बहुत बढ़िया बंटवारा हुआ है। आपको कहीं कोई ज़्यादा रोष आपको दिखाई नहीं देता, नहीं तो झगड़े होते हैं, मारामारी होती है, वो कहीं हमें लगता नहीं ऐसा। उन्होंने अच्छे लोगों को टिकट दिया है और जब अच्छे लोगों को टिकट मिलेगा तो चुनाव भी हम जीतेंगे।
आप जब सीलमपुर में लोगों के बीच जा रहे हैं तो किन मुद्दों पर वोट मांग रहे हैं?
देखिए, उसमें जो सबसे बड़ा मुद्दा तो यहाँ पानी का ही है। पानी से लोग परेशान हैं, और या तो आता नहीं, और आता है तो गंदा पानी आता है। पानी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है आदमी के जीवन में। उसके अलावा और भी बहुत सारी दिक्कतों का सामना लोगों को करना पड़ता है। मुझे लगता नहीं लोग उनको, और फिर एनआरसी और सीएए के ऊपर जो खासकर अकलियत के लोग परेशान हैं, उस पर Kejriwal जी का मुंह नहीं खुला है, वो बंद है उनका। कोई नेता उनका कहीं किसी प्रोटेस्ट में शामिल नहीं हुआ, कोई बयान नहीं दिया। तो जब कोई नेता हमारे साथ खड़ा नहीं होगा, हमारे लोग पूरे देश में एजिटेशन कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने साथ नहीं दिया तो उनका साथ क्यों देगा कोई?
जैसे कि आपने कहा सी और एनआरसी, तो आपको क्यों लगता है कि ये मुद्दा है?
नहीं, एनआरसी मुद्दा प्रॉब्लम करने के लिए, प्रॉब्लम तो मैं आपको अभी कर दूं, अगर मेरे हाथ में पावर हो मैं आपको प्रॉब्लम कर सकता हूं। ऐसी सरकार की नीयत ठीक नहीं है। मोदी जी कुछ कहते हैं, होम मिनिस्टर कुछ कहते हैं। मोदी जी कहते हैं कोई दिक्कत नहीं आएगी, अमित शाह कहते हैं ये दिक्कत आएगी, एनआरसी लागू करूंगा, एक इंच पीछे नहीं हटूंगा। ऐसे बातें करते हैं जैसे कोई डॉन बात कर रहा हो। आप होम मिनिस्टर हैं देश के, आप ऐसे कैसे बात कर सकते हैं लोगों से?
तो वो लोगों को यकीन नहीं हो रहा। मोदी जी बोलते हैं ठीक है कुछ नहीं होगा, लेकिन होम मिनिस्टर अगले दिन कुछ और बयान दे देते, तो कैसे विश्वास करें लोग।
कांग्रेस में भी जो पंजाब की सरकार ने जो रेजोल्यूशन पास किया है, उसके बाद दो विचार आ रहे हैं। कपिल सिब्बल और सलमान खुर्शीद जैसे लोग कह रहे हैं कि राज्य सरकारें लागू नहीं कर पाएंगी ये।
हम कोशिश तो कर रहे हैं, लागू कर पाएँ या न कर पाएँ, लेकिन हम कोशिश तो कर रहे हैं। हम जो अन्याय हुआ है, जो लोगों के साथ जुल्म जाती होने की उम्मीद है, उसमें हम साथ तो खड़े हैं, कम से कम हमने पास तो किया है।
लेकिन आपकी जो सीनियर नेता जो हैं कपिल सिब्बल और सलमान खुर्शीद, वो पार्टी के स्टैंड से अलग जा रहे हैं।
नहीं, वो तो अपने अपने विचारधारा होती है, कुछ लोग हो सकते हैं उनका विचार नहीं हो, लेकिन पार्टी का जो स्टैंड है वो इसके खिलाफ है।
आप उन्नीस सौ तिरानवे से Seelampur की राजनीति कर रहे हैं, आपने कहा पानी की समस्या है, तो पिछले सालों में क्या हुआ और जब आप जीतेंगे तो क्या करेंगे?
देखिए, बात यह है कि जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं उन्होंने पानी तो एक तोला भी बढ़ाया नहीं, कहीं से कोई पानी नया कोई सोर्स नहीं वो डेवलप कर पाए। उस पानी को उन्होंने बहुत जगह डिवाइड कर दिया, बहुत सारे अनऑथराइज कॉलोनी में दिया, ये दिया वो दिया नाम करने के लिए, लेकिन पानी शॉर्ट हो गया। पानी हमारे गंगा जल यहाँ पर आता था, अब यहाँ पर ग्यारह ट्यूबवेल उन्होंने लगवाए हैं। ग्राउंड वाटर, ग्राउंड वाटर तो पहले ही ख़राब है यहाँ का, वो ग्राउंड वाटर लोगों को पीना पड़ रहा है और वो भी पूरा नहीं पड़ता, उसमें मिक्सिंग होती है, रोज़ लोग बीमार हो रहे हैं। मैं खुद बीमार हो गया, मैं दो दिन में उठाऊँ, मुझे लूज मोशन भी हो गए और मुझे बुखार भी हो गया उस गंदे पानी की वजह से।
तो पानी की समस्या के लिए क्या किया जाना चाहिए?
तो पानी को बढ़वाना चाहिए, जो पानी दूसरे कहीं सोर्स पैदा करने चाहिए। अब हिमाचल या कहीं दूसरे स्टेटों से पानी हमें मिल सकता है, लेकिन सरकार ने उस पर काम किया नहीं। और हमारी सरकार आएगी तो हम उस पर काम करेंगे और दिल्ली को पानी लाएंगे, चाहे पंजाब से लाएँ, चाहे हिमाचल से लाएँ या उत्तराखंड से लाएँ।
अब जबकि आठ फरवरी को वोटिंग होगी, उससे पहले कांग्रेस की रणनीति क्या है?
नहीं, रणनीति तो पार्टी के लीडर बताएंगे। हमारी रणनीति ये, हम तो घर घर जाके वोट मांग रहे हैं, लोगों से हाथ जोड़ के वोट मांग रहे हैं, और जो अपनी बात है कहने की हम कह रहे हैं उसको।
जैसे ये देखने में आया कि हरियाणा और जो महाराष्ट्र के चुनाव में कांग्रेस ने एक तरीके से अनएक्सपेक्टेड थोड़ा सा बेहतर किया, लेकिन राहुल गांधी जी की सक्रियता उस लेवल पर नहीं थी जैसा कि अमित शाह और नरेंद्र मोदी की थी। दिल्ली में क्या होने वाला है?
नहीं, वो हमारे लीडर हैं, ये तो उन्हीं पे डिपेंड करेगा कि वो कितने एक्टिव रहेंगे। लेकिन जो खबर है प्रियंका जी, राहुल जी और सोनिया जी एक्टिव रहेंगे या रैलियां करेंगे।
दिल्ली में कांग्रेस ने आरजेडी के साथ गठबंधन किया है, इसको आप कैसे देखते हैं?
ये रिश्ते निभाने की बात है।
हमारा उनसे बिहार में गठबंधन है तो उस गठबंधन को सम्मान देने के लिए उनको, और बिहार समाज के लोग दिल्ली में बड़ी तादाद में हैं, उनको सम्मान देने के लिए ये काम किया गया है।
आपको लगता है कि पूर्वांचल का जो बेल्ट है, जो यूपी और बिहार का बेल्ट है, जैसे बीजेपी ने भी मनोज तिवारी को अपना नेतृत्व दे रखा है दिल्ली में, आम आदमी पार्टी के नेता पूर्वांचल से हैं काफ़ी, तो आपको लगता है कि जो कीर्ति आज़ाद आपकी पार्टी में हैं कि ये निर्णायक होंगे वोटर जो यूपी बिहार से माइग्रेटेड हैं?
ये तो वो लोग फैसला करेंगे पूर्वांचल के या बिहार के कि किसको वो लीडर मानेंगे, लेकिन उससे फ़र्क पड़ेगा जब लालू प्रसाद जी और तेजस्वी यादव और दूसरे लोग कीर्ति आज़ाद, उनको लगेगा कि हमारी भी यहाँ हिस्सेदारी है, तो मुझे लगता है उसमें कांग्रेस को फ़ायदा होगा।
सीलमपुर की इमेज कैसे चमकेगी?
सीलमपुर की इमेज तो चमकी है, सीलमपुर की इमेज में ख़राब कब है? सीलमपुर के लोग रोज़गार करते हैं, कारोबार करते हैं, सब स्मॉल स्केल इंडस्ट्री छोटे मोटे काम करके गुजारा कर रहे हैं, बढ़िया कर रहे हैं। अब ऐसे ही कोई पुलिस कहीं गड़बड़ करके किसी भी उठा के ले जाए और फिर उसको छोड़ना पड़े, उसका तो कोई इलाज हमारे पास नहीं है।
जैसे आम आदमी पार्टी ने एक गारंटी कार्ड जारी किया है कि हम अगर आए तो ये ये करेंगे। आपके Subhash Chopra जी ने कहा कि अगर हम आए तो 600 यूनिट तक बिजली जो है फ्री कर देंगे। क्या आपको लगता है कि क्या आने वाला है मैनिफेस्टो में?
मैं आपको गारंटी दे दूंगा, अमेरिका में आपके नाम कर दूंगा, मैं गारंटी कार्ड लिख के दे दूंगा। चुनाव के बाद देखूंगा फिर क्या करूंगा। गारंटी कार्ड देने से क्या होता है? गारंटी कार्ड तो पहले भी इन्होंने बहुत दिए थे, क्या हुआ उन गारंटी कार्डों का? आपने कितने वादे करे थे, कौन से वादे पूरे कर दिए आपने?
आप कह रहे हैं कि आपके गारंटी कार्ड की कोई गारंटी नहीं है।
बिल्कुल, आप पार्टी की कोई गारंटी नहीं है, उनके उसकी कोई गारंटी नहीं है। और जो बिजली की बात है, हम भी कह रहे हैं हम 600 यूनिट देंगे, 300 यूनिट फ्री करेंगे, 300 यूनिट पर सब्सिडी देंगे, पानी का भी करेंगे और जो भी फैसिलिटी हो सकती है वो देंगे हम। और जो डेवलपमेंट वर्क दिल्ली में बहुत पूरे हो गए, शीला जी की सरकार ने 15 सालों में इतना काम कर दिया कि अब ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत नहीं, इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास तैयार है, बाकी लोगों की समाज की भलाई के लिए उस पैसे को खर्च करेंगे।
कांग्रेस को दिल्ली में कितनी सीटें देख रहे हैं आप?
कम से कम 40 सीट आएंगी कांग्रेस की, सरकार बनाएंगे हम।
आपने chaudhary mateen ahmed जी को सुना, जो इस चुनाव में कांग्रेस के टिकट पर जो है आम आदमी पार्टी और बीजेपी को चैलेंज कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि सीलमपुर को लेकर के उनके पास क्या विजन है और किन मुद्दों पर वो जनता के बीच वोट मांगने जा रहे हैं। दिल्ली विधानसभा चुनाव की कवरेज के लिए dainik jagran डॉट कॉम पर बने रहिए। आप सबका शुक्रिया, नमस्कार।